दोस्तों नवश्का ओलाइन मकान.com की यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है एक बार आजी रहों आपके लिए नया चोटा से वीडियो लेकर गें दोस्तों आज की वीडियो में एक रीसेल का मकान आय हुआ है वाल इर में क्लाइंट को और जेंटली बेचना है तो कि अब है ने डेत हो गई है तो सर्व सहमती से वह बेचना चाहते हैं लोकेशन बताना चाहूंगा जो अपना बीडी मौल है दिनजाल सिटी मौल है उसके पीछे नोगजा रोड होता है तो नोगजा रोड के पास में ही एक कॉलोनी है लगी हुए सुभम कॉंप्लेक्स पर लोकेशन के हिसाफ से पैसे खीक है थोड़ा बहुत प्राइस में नेगोसियेट भी करेंगे तो आईए चलिए छोटा सा एक वीडियो मैंने बनाया आपको दिखा देता हूं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपनों से गुजारिस रहेगी चनलन को सब्सक्राइब कर लीजे और बेल अगन को भी प्रेस कर दीजे जिससे कि हमारे सारे लेट्रेस्ट वीडियो अपडेट आपको मिलते रहेगे तो आईए वीडियो मैं आपको दिखाता हूं यह टोटल 20 बैं पचास का प्लोट साइज है पुराना बना हुआ है यह टोटलेट बगरा बने हुए एक पोर्शन इस तरब बना हुआ है दोनों साट दो पोर्शन बने हुए है दो लोगों के बीच में ये डिवाइड है मकान बाकी दोनों क्लाइंट एगरी हैं कैसी कोई समस्या नहीं है और ये अपना जो दिंद्याल सिटी मॉल है सिटी मॉल के पीछे सुभम कंप्लेक्स के बैक साइड में पड़ता है बाइक बगएर आराम से आजाएगी कार भी आजाएगी बार की रोड भी दिखा देंगे बटिया के कार बैक में ही ले जाना पड़ेगा टर्निंग की प्रॉलम है आगे चौक पर खड़ी कर देंगे वो सामने चौक दिखरी है जहाँ कूलर रखा हुआ है बाइक है तो यहाँ पर कार खड़ी हो जाई है आपकी और सामने से यहाँ सा दिखता है घर तो यह 20 भी 50 का साइज है और रजिस्ट्री है पक्की पुरानी 79 की रजिस्ट्री है इनकी गवर्मेंट से डिमांड जो है मकान की ओ 40 लाख रोपी की डिमांड है बाकी थोड़ा बहुत नेगोशियेट भी हो सकता है कोई दिक्कत नहीं है तो यह है ऐसा मकान दिखता है तो किसी को भी अगर पसंद आये लगे कि हमें सिटी के बीचो भी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में नंबर द दिक्कत नहीं है लोकलेटी भी ठीक टाक है सही घर बने हुए लोग ठीक टाक रहते हैं इदर तो आपको कोई समस्या नहीं आएगी आज की वीडियो में इतना ही मिलते है जल्दी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए स्वस्तर हैं मस्तर हैं नमस्कार